पहले ये बताना समुचित होगा कि अरणव गोस्वामी की सफाई आई है इस सफाई में अरणव ने कहीं नहीं लिखा है कि वाटसब चैट फर्जी है बलकि ये कहा है कि जब वाटसब चैट के लिए किसी पत्रकार को टार्गेट किया जाता है तो सोचिए कैसी परंपरा बनाई जा रही है अरणव भूल गये कि वाटसब चैट को लेकर ही गोदी मीडिया ने जिसमें वे भी शामिल थे रियाज चक्रवर्ती को कैसे टार्गेट किया था अरणव ने अपने जबाब में लिखा है कि वाटसब चैट में जो बाते हैं वो उस वक्त मीडिया में आम थी हजारों जगों पर छप रही थी क्या ये जबाब इस चैट को लेकर उठ रहे सभी प्रशनों के लिए काफी है शायद नहीं अरणव ने टियारपी वाले प्रसंग पर भी अलग से कुछ नहीं कहा है अरणव गोस्वामी ने अपने एक दूसरे बयान में ये भी कहा है कि कॉंग्रेस के नेता उनके खिलाब मन गढ़न आरोप लगा रहे हैं गलत बयानी कर रहे हैं और वे अदालत में आपराधिक मामला दायर करेंगे हम आपको बता दें कि वाटसब चैट में अरणव गोस्वामी पार्थो दासगुपता को 23 फरवरी के दिन बता रहे हैं कि पाकिस्तान पर हमला होगा तीन दिन पहले अरणव धारा 370 हटने के तीन दिन पहले पार्थो को सूचना देते हैं परवरी में बाला कोट के समय ही बता रहे हैं कि कश्मीर में बड़ा होने वाला है एक अलग चैट में अरणव पार्थो दासगुपता को कहते हैं कि 2-5 मार्च के बीच कश्मीर मत जाओ अगर जाना जरूरी है ते वे सुरक्षा दिलवा देंगे क्या इन चैट को पढ़कर ये संकेत नहीं मिलता कि जैसे सरकार न्यूज चैनल चला रही हो और उसके लिए कंटेंट पैदा कर रही हो और बदले में न्यूज चैनल का एंकर भी सरकार और उसकी राजनीती चला रहा हो पुर्वर अक्षा मंतरी एक एंटेनी ने आज इस पर सवाल उठाया और चिंता जताई सल्मान खुर्शीद ने कहा कि अड़नव गुस्वामी जिस तरह से बीजेपी नेता अरुम जेटली के बारे में बात कर रहे हैं दुख़द है पार्थों अपने चैट में कहते हैं कि एनम अबलिक एस को सबसे पहले दूसरे टर्मे वित मंतराले में फिर बदल करनी चाहिए हम बाहर जो भी कहें लेकिन देश की अर्थवेवस्था की हालत खराब है पार्थों कहते हैं कि जेटली इनकी सबसे बड़ी असफलता है इसके माद अर्णब का जवाब आता है कि मैं बिलकुल सहमत हूँ अपना चैनल होने के बाद भी खराब अर्थवेवस्था पर डिबेट करने से अर्णब को कौन रोख सकता है क्या ये सधारन बात है कि एकॉनमी पिट गई है और अर्णब चुप है भारत में बेरोजगारी है करोडों लोगों की नौकरियां चली गई बिजनेस बरबाद हो गए आम लोगों को 92 से 95 रुपे लीटर पेट्रॉल के देने पड़ रहे हैं आखिर अर्णब किस भारत माता की जय बोलते हैं आप प्राइवेटली बोलते हैं कि अर्थ विवस्ता तबाह हो गई लेकिन कहते हैं मैं तीवी पर नहीं बोल सकता क्यों क्या दबाब है आप पर क्या मजबूरी है आपकी कि देश को आप बता नहीं सकते कि अर्थ विवस्ता डूबी हुई है ड़ते हैं या कोई ऐसे संबंध है आपके सरकार से जिसमें क्विट प्रो को है आपको लाव मिलता है उनसे आप उन्हें लाव पहुंचाते हैं आप सच देश को नहीं बताते और अपने आपको पत्रकार कहते हैं लानत ऐसी पत्रकार है एक बात ये जो कही जा रही है कि जो गोपरी ये जानकारी है ये बाहर कैसे आ जाती है ये वो सरकार है भारतिय जंता पार्टी वो दल है जिसके लिए देश हिट सर्वो परी है देश की अख़ड़ता से कभी समझौता नहीं होगा और उसी कॉंग्रेस को मैं याद दिलाना चाहता हूँ जिसने आज पावर पैड़ प्रेस कॉंफरेंस करी है और यूपिय और कॉंग्रेस की सरकार में पहुँचती थी क्या कॉंग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा की बात सही है कि अरनव दर से नहीं बोल रहे हैं अरनव गोस्वामी टीवी पर नहीं बोल सकते कि देश की अरत्ववस्था खराब है क्या अरनव को किसी से डर लगता है अगर लगता है तो वह मेरे पास आएं उसका नाम बगल में खड़े रहें, बिल्कुल डर नहीं लगेगा, कुनाल कामरा भी यहां नहीं आते हैं, हाँ यहां कुदने फादने की जगा नहीं है, कम है, दिवार है, टकरा जाएंगे, चोट लग सकती है, ना उचलने कुदने दूंगा मैं, क्योंकि मेरा घर छोटा है, और सामान सारे सस्ते हैं, तूट गए तो, लेकिन यहां मेरे बगल में खड़े रहेंगे, तो सारा डर भाग जाएगा, और मेरे साथ बता सकेंगे कि भारत की अर्थ विवस्था की हालत वाकई खराब है, सुदा भारत वाज, वर्वरा राओ, वर्नन गुंजालवेज, गौतम नवलखा, स्टेन स्वामी, आनन तेल तुम्डे, रोना विलसन, सुरेंदर गाडिलिंग, महेश रावत, शूमा सेन, अरून फिरेरा, उमर खालीद, दिवांगना कालिता, नताशा नर्वाल, इन सब क के खिलाप अभियान चलाकर अर्नव ने एक तरह से जन्मत तैयार किया, तब तो अर्नव को किसी से डर नहीं लगा, अपनी अंतरात्मा से भी नहीं, बात मेरी ही सच होगी, बस तब आपके पास अफसोस के अलावा कुछ नहीं होगा.